प्रलय आने वाला है, एक ऐसा प्रलय जो भूत, वर्तमान और भविष्य को बदल देगा, एक ऐसा प्रलय जो अच्छाई और बुराई के जंग को हमेशा के लिए खत्म कर देगा। हिंदुस्तान खत्म हो जाएगा। Who will stop me? हलवा है क्या यार, कोई आएगा ऐसे हिंदुस्तान खत्म कर देगा? हमारे दो शेर किस काम के हैं। मैं बात कर रहा हूं bade miyan chote miyan का आज टीजर रिलीज किया गया है और ये टीजर का टाइम लेंथ है एक मिनट बत्तीस सेकेंड और बाय गॉड क्या टीजर बनाया गया है। मतलब ऐसी ही फिल्म की तलाश थी अक्षय कुमार को, क्योंकि उनके द्वारा जितने भी फिल्में बनाई जा रही थी यार उसको डिजास्टर तो एक छोटा सा शब्द है, गोबर बोल सकते हो, एक भी फिल्में नहीं चल रही थी। यहाँ तक कि उनके करियर पे भी सवाल उठाए जा रहे थे कि उनकी करियर अब क्या होगा, क्या वो फिल्म में वापसी कर पाएंगे कि नहीं। और उन्हीं के साथ साथ थे हमारे टाइगर श्रॉफ भाई साहब, इनको एक्टिंग का तो पता नहीं था, एक्शन लाजवाब करते थे, लेकिन इस फिल्म में लगता है कि इन दोनों की वापसी हो सकती है क्योंकि टीजर ही इतना शानदार दिया गया है, एडिटिंग अच्छी दिखाई दे रही है और जो डायलॉग्स है ना भाई साहब, कमाल के डायलॉग्स है, धमाकेदार डायलॉग्स है। अब क्या चाहिए, एक ऐसी फिल्म जिसमें धमाकेदार एक्शन हो, धमाकेदार एक्टिंग। टाइगर श्रॉफ से छोड़ दो, अक्षय कुमार है वो एक्टिंग कर लेंगे, बाकी एक्शन तो दोनों करने में माहिर है। तगड़े वाले वीएफएक्स दिख रहे हैं, तगड़े वाले विलन हैं हमारे पृथ्वीराज सुकुमार, और इसमें आपको सोनाक्षी सिन्हा भी देखने को मिलने वाली है, साथ ही मानुषी छिल्लर भी आपको दिखने वाली है, उसके बाद रोनित राय भी इसमें दिखने वाले हैं। तो भाई साहब एक्टरों का जो कास्टिंग है वो चुन के किया गया है, एक्शन का अलग डिपार्टमेंट होने वाला है, एक्टिंग का अलग डिपार्टमेंट होने वाला है। और मैंने जो ये कमाल के डायलॉग्स बोले हैं ना, इसी से टीजर की शुरुआत होती है धमाकेदार। पहले तो संस्कृत में शुरुआत होती है, जो इस फिल्म के विलन होने वाले हैं पृथ्वीराज सुकुमार, उनके द्वारा संस्कृत में डायलॉग्स बोला जा रहा है, उसके बाद वो इसको हिंदी में बताते हैं। क्या कमाल के डायलॉग्स लिखे गए हैं, पूरी तरह दर्शकों पे इम्पैक्ट इसका रहने वाला है। जब ये फिल्म आप बड़े पर्दे पर देखोगे तो आपको एक अलग सा फील आने वाला है। उसके बाद इस टीजर में जब टाइगर श्रॉफ और अक्षय कुमार की एंट्री होती है, उसमें भी भाई डायलॉग्स हैं, दिल से सोल्जर दिमाग से शैतान है हम, हमसे बच के रहना हिंदुस्तान है हम। ओहो भाई साहब क्या धमाकेदार डायलॉग्स हैं। मतलब लग रहा है कि ये फिल्म बम्पर ओपनिंग करेगी जब ये फिल्म रिलीज होगी, क्योंकि दर्शक भी यार यही चाहते हैं। और अक्षय कुमार को देख लो ना, इसी को बोलते हैं स्मार्ट मूव। उनको पता है कि दर्शक क्या देखना पसंद करते हैं। जब दर्शक बायोपिक देखना पसंद कर रहे थे उन्होंने बनाई, उसके बाद उनको पता चल गया कि यार अब जवान और पठान के बाद दर्शक का जो टेस्ट है ना देखने का वो अलग हो गया है, तो उन्होंने फिर से अपने खिलाड़ी वाला अवतार में वो आते हुए दिखने वाले हैं। तो भाई साहब ये कमाल की फिल्म होने वाली है। और ये जो फिल्म के जो डायरेक्टर है ना अली अब्बास जफर, इनके बारे में तो भाई साहब सभी को पता है कि ये कितने बेहतरीन डायरेक्टर हैं। इससे पहले उन्होंने बनाई थी सलमान खान के साथ टाइगर जिंदा है, सुल्तान, भारत, और आपको पता ही है कि क्या फिल्म वो आ, सुपर डुपर हिट हुई थी। तो डायरेक्शन के मामले में कोई डाउट मत रखना दिमाग में कि डायरेक्शन कमज़ोर दिखेंगी। Music भी अच्छे दिखाई दे रहे हैं, वीजीएम भी इसके कमाल के हैं, मतलब कि आपको हर चीज़ टॉप नॉच के दिखने वाले हैं। बात करें इस फिल्म की कहानी के बारे में तो कहानी आपको टीजर देखने से पता तो चल ही जाएगा थोड़ा बहुत। ये पूरी तरह से एआई मतलब रोबोट वेपन्स बनाने के ऊपर आपको कहानी घूमते हुए दिखने वाली है। जो इसके विलन हैं पृथ्वीराज सुकुमार, वो एक रोबोट तैयार कर रहे हैं। हो सकता है वो एक ऐसा वेपन बना रहे हो कि वो पूरे हिंदुस्तान को ख़त्म कर दें, और उसी को रोकने के लिए एंट्री होती है इन दोनों की, जो एक आर्मी ऑफिसर होते हैं। तो भाई साहब देखना काफ़ी दिलचस्प होगा। वैसे यह फिल्म ईद पर रिलीज होने वाली है। तो बस आज के वीडियो में यही था। उम्मीद करते हैं वीडियो देख करके आप लोगों को काफ़ी मजा होगा। अगर आप लोग मेरे चैनल पे अभी अभी आए हैं तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊंगा सबसे पहला नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय हिंद।